क्या तीरथ सिंह रावत सिर्फ चुनाव तक के लिए मुख्यमंत्री हैं? क्या तीरथ सिंह रावत को सिर्फ टाइम पास करने के लिए भेजा गया है या उनमें बलि का बकरा ढूंढा गया है? क्या 2022 के चुनाव के बाद उत्तराखण्ड में बीजेपी को नया नेता मिलेगा? अगर ऐसा होगा तो वो नेता कौन होगा? इसका पूरा विश्लेषण आज इस वीडियो में। दोस्तों नमस्कार, मैं Manu Panwar, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। हाजिर हूं एक नया वीडियो लेकर। दोस्तों वैसे तो मैं पॉलिटिकल वीडियो आमतौर पर कम ही बनाता हूं, लेकिन जो गिने चुने पॉलिटिकल वीडियो मैंने बनाए हैं वो आप लोगों ने बहुत पसंद किए हैं। आप में से कई दोस्तों ने मुझे सलाह भी दी है कि मुझे पॉलिटिकल वीडियो भी नियमित तौर पर बनाने चाहिए। आ, कई दोस्तों ने मैसेंजर और ट्विटर के ज़रिए भी मुझ तक अपनी बात पहुंचाई। आ, तो दोस्तों आ, आपकी सलाह जो है वो सिर माथे पर। इस सीरीज़ में मैं कुछ और वीडियो लेकर आ रहा हूं। इस वीडियो में बात होगी कि क्या तीरथ सिंह रावत सिर्फ उत्तराखंड चुनाव तक के लिए ही मुख्यमंत्री हैं या उन्हें आगे भी मौका मिलेगा। आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आप में से जो लोग क्रिकेट और उसकी शब्दावली को जानते होंगे, समझते होंगे, उन्हें तो पता ही होगा कि नाइट वॉचमैन क्या होता है। ये टेस्ट क्रिकेट से निकला शब्द है। टेस्ट मैच पांच दिन का होता है, ये आपको पता है, और किसी भी दिन का खेल खत्म होने में अगर बस कुछ ही मिनट का खेल बचा हो और अचानक कोई विकेट गिर जाए तो अक्सर बल्लेबाजी करने वाली जो टीम होती है वो अपने प्रमुख बल्लेबाज को पिच पर नहीं उतारती, उसे अगले दिन के लिए सुरक्षित रखती है, बचा कर रखती है। ऐसे मौकों पर टीमें अक्सर अपने बहुत जो निचले क्रम के खिलाड़ी होते हैं या कई बार अपनी गेंदबाज जो उनका होता है उसको बल्लेबाजी के लिए भेजा जाता है। वही खिलाड़ी दोस्तों नाइट वॉचमैन कहलाता है। उसे ये सोचकर उतारा जाता है कि आज के दिन की जो बचे खुचे ओवर हैं या जो बचा खुचे समय है वो ये नाइट वॉचमैन किसी तरह निकाल लेगा, यानी उसे टाइम पास करने के लिए ही क्रीज पर उतारा जाता है। फिर जो नए दिन के खेल की जो शुरुआत होती है वो आ, अगर वो जल्दी भी आउट हो जाए तो उसके कोई फर्क ज़्यादा नहीं पड़ता। नए दिन के खेल में स्पेशलिस्ट बैट्समैन को पिच पर उतारा जाता है। दोस्तों तीरथ सिंह रावत फिलहाल तो टेस्ट मैच के उसी नाइट वॉचमैन की तरह दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि उन्हें सिर्फ पिच पर समय गुजारने के लिए भेजा गया है। हो सकता है कि वो सिर्फ चुनाव तक ही मुख्यमंत्री रहें। वैसे भी फरवरी मार्च 2022 में उत्तराखण्ड में विधानसभा चुनाव होने हैं। चुनाव में अब साल भर भी नहीं रह गया है और तीरथ सिंह रावत के पास काम करने के लिए भी लगभग 10 महीने ही बचते हैं।
उत्तराखंड में जो अभी जो मौजूदा पॉलिटिकल सिचुएशन है, उससे मुझे लगता है कि 2022 में बीजेपी शायद तीरथ सिंह रावत के बजाय अपने किसी दूसरे नेता को कमान सौंपेगी। यानी अगर बीजेपी अगला चुनाव भी जीत लेती है तो ज्यादा संभावना ये है कि वो दिल्ली से अपने किसी बड़े चेहरे को सीएम बनाकर उत्तराखंड भेजे। वो बड़ा चेहरा कौन हो सकता है, इसकी चर्चा मैं इसी वीडियो में आगे करूंगा। पहले इस पर एक नजर डाल लेते हैं कि तीरथ सिंह रावत फिलहाल क्रिकेट के नाइट वॉचमैन की तरह क्यों नजर आ रहे हैं। इसके लिए हमें मुख्यमंत्री बनने के बाद तीरथ सिंह रावत के फैसलों और उनके बेसिर पैर के बयानों की तरफ ध्यान देना होगा, जिसमें उनकी भारी जग हंसाई हुई। 11 मार्च 2021 को मुख्यमंत्री बनने के बाद तीरथ सिंह रावत ने 11 मार्च को पहला फैसला किया कि हरिद्वार महाकुंभ में तीर्थ यात्रियों पर हेलीकॉप्टर से फूलों की वर्षा की जाएगी। तीरथ ने 15 मार्च 2021 को कहा कि द्वापर में त्रेता युग में रामकृष्ण हुए हैं, उनको लोग भगवान मानने लगे, उसी तरह भविष्य में नरेंद्र मोदी को पूजा जाएगा। 17 मार्च 2021 तीरथ सिंह रावत ने महिलाओं और लड़कियों के घुटने में फटी हुई या उधड़ी हुई डिजाइनिंग जीन्स या रिप्ड जीन्स को उनके घर के संस्कारों से जोड़ दिया। 18 मार्च 2021 तीरथ सिंह रावत का एक और वीडियो वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने छात्राओं के शॉर्ट्स पहनने के फैशन पर टिप्पणी की। 21 मार्च 2021 तीरथ ने ऐसा बयान दिया जिसमें उनकी भारी फजीहत हुई। तीरथ ने कहा कि अमेरिका ने हमें 200 साल गुलाम बनाए रखा और दुनिया पर राज किया। 21 मार्च 2021 को ही तीरथ सिंह रावत ने कहा, जब समय था तो आपने दो बच्चे ही पैदा किए और 20 क्यों नहीं पैदा किए?
दोस्तों, इन बयानों को देखकर लगता नहीं है कि तीरथ सिंह रावत अपनी जिम्मेदारी को लेकर बहुत गंभीर हैं, या आप दूसरे शब्दों में यह भी कह सकते हैं कि उनमें इतना बड़ा पद संभालने का मादा नहीं है। ध्यान दीजिएगा कि तीरथ सिंह रावत उस राज्य के मुख्यमंत्री हैं जहां ज्यादातर इलाकों में बुनियादी सुविधाएं तक नहीं पहुंच पाई हैं। पूरा पहाड़ भीषण पलायन की मार झेल रहा है। पहाड़ों में रोड कनेक्टिविटी और स्वास्थ्य सुविधाओं का आलम यह है कि पैदल रास्तों पर ही प्रसव हो रहे हैं। यही हाल शिक्षा का है, यही हाल रोजगार का है और दूसरे क्षेत्रों का है। लेकिन नए मुख्यमंत्री की प्राथमिकता में क्या है? घुटने पर फटी हुई जीन्स या सरकारी हेलीकॉप्टर से महाकुंभ में फूलों की बारिश?
यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि तीरथ सिंह रावत के राजनीतिक गुरु भुवन चंद्र खंडूड़ी को भी एक बार ऐसी ही सिचुएशन में पार्टी हाईकमान ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री की कमान सौंपी थी। जबकि विधानसभा चुनाव को लगभग छह महीने ही रह गए थे, तब निशंक को हटाकर खंडूड़ी को बीजेपी आलाकमान ने दूसरी बार सीएम बनाकर भेजा था। खंडूड़ी ने उतने कम समय में ही ताबड़तोड़ और कुछ लोकप्रिय फैसले भी लिए। अन्ना आंदोलन के उस दौर में खंडूड़ी ने टीम अन्ना को देहरादून बुलाकर देश का सबसे सख्त लोकपाल कानून बनवा लिया। बीजेपी चुनाव से छह महीने पहले तक मुकाबले को बुरी तरह गंवाने जैसी बदहवासी में पहुंच गई थी, वो अचानक मुकाबले में लौट आई। 2012 में जब उत्तराखंड विधानसभा के चुनाव नतीजे आए तो स्कोर था बीजेपी 31 सीट और कांग्रेस 32 सीट। मामूली अंतर से बीजेपी की सरकार बनते बनते रह गई। लेकिन तीरथ सिंह रावत खंडूड़ी जैसी चमक अभी तक नहीं दिखा पाए हैं, वैसी उम्मीद नहीं जगा पाए हैं कि वो वाकई कुछ करना चाहते हैं। इसीलिए ज्यादा संभावनाएं ये नजर आती हैं कि अगले चुनाव में तीरथ को इतना बड़ा मौका अब शायद ही मिल पाए। अगर अगले चुनाव में बीजेपी अच्छा नहीं करती है तो उनका बलि का बकरा बनना वैसे भी तय है। वैसे भी बीजेपी उत्तराखंड में अपने मुख्यमंत्रियों को ज्यादा दिनों तक टिकने नहीं देती। बीजेपी ने उत्तराखंड की पहली कार्यवाहक सरकार के अपने मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी को 11 महीने में ही चलता कर दिया था। उनके बाद सीएम बनाए गए भगत सिंह कोश्यारी भी लगभग चार महीने ही मुख्यमंत्री पद का सुख भोग पाए। भुवन चंद्र खंडूड़ी से पहली पारी में दो साल तीन महीने बाद ही सीएम की कुर्सी छीन ली गई। खंडूड़ी की जगह सीएम बनाए गए रमेश पोखरियाल निशंक की कुर्सी भी बीजेपी ने दो साल तीन महीने में ही हिला दी। दूसरी पारी में भुवन चंद्र खंडूड़ी लगभग छह महीने ही मुख्यमंत्री रह पाए। TrivendraSinghRawat को भी तीन साल ग्यारह महीने में ही मुख्यमंत्री रहने दिया गया, वो चार साल भी पूरा नहीं कर पाए।
अब बात यह कि अगर तीरथ सिंह रावत केवल चुनाव तक के सीएम हैं तो बीजेपी का अगला सीएम कैंडिडेट कौन हो सकता है? अभी तक के हालात से दोस्तों ऐसा प्रतीत होता है कि अगर 2022 के चुनाव में बीजेपी वापसी करती है तो हो सकता है कि चुनाव के बाद अनिल बलूनी की ताजपोशी हो जाए। क्रिकेट की भाषा में कहें तो वो प्रमुख बल्लेबाज अनिल बलूनी ही हो सकते हैं जिनको सुरक्षित रखने के लिए फिलहाल तीरथ सिंह रावत को नाइट वॉचमैन के तौर पर उतारा गया है। अनिल बलूनी की सक्रियता को देखकर ऐसा लग भी रहा है कि शायद वो 2022 के लिए अपने पैड बांधे हुए हैं, नेट प्रैक्टिस में जुटे हुए हैं।
ध्यान रहे दोस्तों, ये सिर्फ एक पॉलिटिकल ऑब्जर्वेशन है। उत्तराखंड की राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है, जैसा आपने देखा ही है, इसलिए किसी भी बात को अंतिम सत्य मत मानिएगा। लेकिन अनिल बलूनी को बड़ा दावेदार मानने की वजहें भी मैं आपको बताता हूं। पहली वजह तो यही है दोस्तों कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की पसंद हैं, उनके बेहद करीबी हैं, उनके बेहद भरोसेमंद हैं। बीजेपी के भीतर उनका कद किसी भी मिनिस्टर से, किसी भी दूसरे बड़े नेता से ज्यादा बड़ा है और ज्यादा प्रभावी है। वो बीजेपी के भीतर एक ताकतवर शख्सियत हैं और सबसे ज्यादा गौर करने वाली बात यह है कि उत्तराखंड में हाल में जो पॉलिटिकल क्राइसिस हुई थी उसमें अनिल बलूनी एक नया पावर सेंटर बनकर उभरे हैं। दोस्तों,
मार्च के पहले हफ्ते में जब TrivendraSinghRawat ने अपनी कुर्सी बचाने के लिए आखिरी जोर लगाया और वो दिल्ली की तरफ दौड़े तो ऐसा कहा जाता है कि अमित शाह से उन्हें मुलाकात का समय नहीं मिल पाया, जबकि त्रिवेंद्र को सीएम बनाने में अमित शाह का बड़ा रोल माना जाता है। उन्होंने अमित शाह के साथ 2014 के महत्वपूर्ण लोकसभा चुनाव में यूपी में सह प्रभारी के तौर पर काम किया था। ऐसी खबरें आई कि TrivendraSinghRawat को दिल्ली में अनिल बलूनी से मुलाकात करने के लिए कहा गया और वो बलूनी से मिलने गए भी। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र का दिल्ली में राज्यसभा सांसद अनिल बलूनी के घर जाकर मिलना कोई मामूली घटना नहीं थी। ये इस बात पर मुहर है कि बीजेपी हाईकमान ने बलूनी को एक पावर सेंटर बना दिया है। बलूनी भले ही उत्तराखंड में जमीनी नेता नहीं माने जाते, लेकिन अपनी पार्टी के भीतर वो एक नए शक्ति केंद्र के तौर पर उभर चुके हैं। इस पर एक बार और मुहर तब लगी जब मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद Tirath Singh Rawat दिल्ली आए तो सांसद अनिल बलूनी से मिलने उनके सरकारी आवास पहुंच गए। उस मुलाकात की बाकायदा फोटो भी सोशल मीडिया पर अपलोड की गई।
अगर आप अनिल बलूनी को उनके सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो करते होंगे तो आपने एक बात ज़रूर गौर की होगी कि अनिल बलूनी कुछ समय से उत्तराखंड के मामलों को लेकर बहुत सक्रिय हैं। सत्ता के गलियारों में तो उनकी अच्छी खासी पहुंच है ही, जिसकी वजह से उन्होंने उत्तराखंड से जुड़े कई काम करवाए भी हैं और इसका प्रचार भी खूब किया है। इससे ये भांपना ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि अनिल बलूनी की नज़र किधर है।
हाल ही में अनिल बलूनी ने सत्ता के केंद्रों में अपनी दखल के चलते नई दिल्ली से टनकपुर के लिए पूर्णागिरी जनशताब्दी एक्सप्रेस और नई दिल्ली से ही कोटद्वार के लिए सिद्धबली जनशताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन शुरू करवाई। इसका बखान भी उन्होंने और उनके समर्थकों ने सोशल मीडिया और दूसरी जगहों पर जमकर किया।
अनिल बलूनी बीजेपी के भीतर बहुत कैलकुलेटिव तरीके से काफी समय से अपने पत्ते बिछा रहे हैं। उत्तराखंड में जो हाल में नेतृत्व परिवर्तन हुआ, उसमें कई जानकारों को लगता है कि इसके पीछे अनिल बलूनी भी अदृश्य रूप से मौजूद हो सकते हैं। लेकिन चूंकि अगले चुनाव के लिए ज्यादा वक्त नहीं बचा है, इसलिए ऐसा माना जाता है कि त्रिवेंद्र की विदाई के बाद बलूनी ने खुद न उतरकर नाइट वॉचमैन को मैदान में उतार दिया। अब ऐसे कयास हैं कि अगर 2022 में उत्तराखंड में बीजेपी की सरकार फिर से बनती है तो मुमकिन है कि अनिल बलूनी के हाथ में सरकार की कमान हो। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं दोस्तों, राजनीति में कभी भी कुछ भी हो सकता है, खासकर उत्तराखंड की राजनीति में। ये जो अनुमान मैं लगा रहा हूं वो हाल के घटनाक्रम और उत्तराखंड के मौजूदा सीएम के रंग ढंग को देखते हुए लगा रहा हूं। हो सकता है कि आगे समीकरण बदल जाएं।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, आ, मुझे इसके लिए आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं। आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। और हाँ, चूंकि अब उत्तराखंड में चुनावी माहौल धीरे-धीरे बन रहा है, तो लिहाजा मैं भी उत्तराखंड की राजनीति से जुड़े दिलचस्प और कुछ अनसुने किस्से आपसे शेयर करता रहूँगा। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आप भी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।